हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है कुसुम कुसुम कॉर्नर में आप सब का स्वागों तो चले देखते हैं बालु साही बनाने के लिए हमें किनकी चीजों की ज़गरों थे बालु साही बनाने के लिए हमें आधा किलो मैदा, एक किलो सक्कर, सवा सो ग्राम दही, चुटकी बर, सोडा, इलाइची और सवा सो ग्राम घी और तेल तलने के लिए सबसे पहले हम यह मैदा को यह बन निकालने में, फिर इसमें हम यह घीरा दें, दही और छुटकी बर, खाने का, सोड़, अब हम इन सबको मिक्स कर दें, देखे फ्रेंड समय सबको मिक्स कर लिया, अब इसमें हम थोड़ा-सोड़ा पानी दा देंगे, हालका सा पानी लेंगे, थोड़ा-thोड़ा ही पानी हम दा लेंगे, आप कुछ के देखिए फर्णस हमने याटे को गूल लिया इसको हम ज्यादा नहीं गूनेगे बस इसको हम ऐसा करके दस बीनट के लिए डाग के देख देखे अब की देखिए देखिए फरेंस अब बालू सही के लिए हम सबसे पहले चासनी बना लेंगे तो मैंने कराई गरम करने के लिए रख दिया है अब हम चासनी बनाएंगे अब इसमें हम सक्कर दाल देंगे और एक ब्लस पानी देंगे और हमें भी चासनी बनने देंगे देखे फ्रेंड्स हम चासनी बना करें थोड़ा देर हम इसे इसे इसी पकने देने अभी हम सक्कर अड़ा जाएंगे देखे फ्रेंड्स हमारी चासनी गल गई है अब मैंने इसमें इलाइची दाल दिया है इलाइची से हमारे बालूशाई में और टेस्ट हो जाएगा और चासनी हमारी पग गईनी इसे देचने के लिए हम अ हल्का सा हाथ मे लेंगे और एक तार आएगा देखिए फ्येंट्स एक ताराया यानि हमारी चासनी बन गई है अब हम गैस का फ्लेम बन अब हम बालू साही बन तलने के लिए एक पेन और गरम करने के लिए रख देंगे अब हम दूसरे लोई लेंगे हमने आटाय को हाथ में ले लिया है और इसकी छोटी छोटी लोई बनाएंगे और बीच में हम ऐसा कड़ देंगे इसको साइट में रख दी अब हमारा पैन गरम हो चुका है अब इसमें तेल को ज्यादा गरम नहीं करेंगे देखे फ्रेंड अम बालो साही बना रहे है इसको इसा राउंड रोन करना है और इसा चिपका है दोरों बाजू से देखे फ्रेंड तेल को हमें ज्यादा गरम नहीं करना है नहीं तो हमारी बालो साही ऊपर से पकेगी और अंदर से कच्ची रहे जाएगे इसको हमें मीडियम आज में ही तर लाए है हमारी बालू साही तयार हो गई है और हमारा तेल भी हलका गरम हो गया अब इसमें हम इसे इसको हम मीडियम ही आज में तर लेंगे देखे फ्रेंड्स हमारे बालू साही पक रहे हैं ऐसे हमें मीडियम आज में ही इसको पकाना है देखे फ्रेंड्स हमारे बालू साही ब्राउन हो रहे हैं इसी तरह में इसको चलाते रहना है और थोड़ा ब्राउन करना है देखिए फ्रेंट्स हमारे भालू साही अच्छे से तल चुके हैं ब्राउन हो चुके हैं अब इससे निकाल के हमें डारेक चासनी में डाल देना है इसको में चासनी में डूब हो देना है बाकी बचे होई वालु साही हमें ऐसे रेकर लेखिए कि देखिए फिर्ण्स पांच मिनट हो गए हैं अब अपने बादेशाई को इसमें से इकाई देए कि देखिए फ्रेंड्स हमारे दूसरे बालों साही भी अच्छी तरह से लाल हो चुके हैं अब इसे भी हम चासनी में डाल देंगे अब इसे भी हम इसमें दूबा देंगे चासनी में हम डूबाएंगे काई को कि हमारे बालों साही चासनी अच्छी तरह से सोक सकें कि देखिए फ्रेंड्स हमारे बालों साही बनके तयार हो चुके हैं कि इतने अच्छे बने हुए हैं आई होप आप सबको हमारा वीडियो पसंद आया होगा अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जनूर करना थैंक यू